अपनी माँ को अकेले छोड़कर ससुराल नहीं आ सकती मैं। तो आप मानेंगे मेरी दोनों शर्तें तो ही करूंगी मैं विवाह आपसे। आपकी नहीं, अपनी माँ की। नाम मिट गया, गलती से आ गया ये पत्र मेरे पास।
अच्छा ही हुआ, अगर ये पत्र उसके होने वाले पति के पास जाता तो पक्का ना कर देता।
तुम ऐसा कैसे कह सकती हो?
तुमने पढ़ा नहीं? शर्त रखी है उसने विवाह की। अब उसका होने वाला पति ये पत्र पढ़ेगा तो क्या सोचेगा, ये पागल है या अहंकारी?
साहसी, समझदार, एक नई और आजाद सोच रखने वाली लड़की भी तो समझ सकता है ना मिनी।
ज्यादा नहीं हो गया थोड़ा?
थोड़ा दकियानुसी ख्याल रखने वाले इस समाज के सामने शर्त रखना थोड़ा नहीं, बहुत बहुत ज्यादा हिम्मत की बात है। कमाल की है ना ये लड़की। तुम कह रही थी ना लड़की की कोई मर्जी नहीं होती विवाह में, पर ये तो चाहती है अपनी मर्जी।
ये एक ही पागल है।
मिनी, अंधेरे में राह दिखाने के लिए ना एक जुगनू काफी होता है। ऐसे ही इतने सारे समझदारों के बीच ये एक पागल काफी है उम्मीद जिंदा रखने के लिए।
बड़ी मुश्किल से bondita का रिश्ता तय करवाया था, पर इसने पत्र भेजकर सब सत्यानाश कर दिया। आज शाम गाय हलूद की रस्म है, अब इसके ससुराल वाले हलूद लेकर आएंगे कि नहीं कौन जाने।
अच्छा ही है ना लेकर आए हल्दी, शादी तो नहीं होगी, जाना नहीं पड़ेगा माँ को छोड़कर।
कैसे अपने दांत दिखा रही है, देखो।
मामी मुंह पकड़ोगे मेरा तो दांत तो दिखेंगे ही ना।
ओ काली माँ, कितनी बेशरम लड़की है। अपनी शादी के साथ साथ क्या तू संपूर्णा की भी शादी टुटवाएगी? अरे कहाँ से देंगे हम इतना दहेज?
पत्र तो अपने होने वाले पति को भेजा है मैंने, वो नाराज होंगे तो मेरा विवाह टूटेगा। संपूर्णा दीदी की शादी क्यों नहीं होगी भला? कोई जोड़ है क्या मेरे और संपूर्णा दीदी के विवाह में?
इसके होने वाले पति को मैं खुद पत्र पहुंचाऊंगा। इसका लिफाफा कहाँ है? इसका लिफाफा कहाँ है मिनी?
तो क्या वो लड़की मुझसे ज्यादा समझदार और कुशल है?
ये कैसा सवाल हुआ मिनी?
तुम कहो ना कहो, लेकिन मेरे बाबा कहते हैं कि मुझ जैसी गुणी लड़की पूरे कोलकाता में ढूंढने पे भी नहीं मिलेगी। मैं पियानो बजाती हूँ, तुम्हें टेनिस में हराया, शेक्सपियर हो या रविंद्रनाथ टैगोर, बहस भी कर सकती हूँ और विचार भी। तो आप कहो कौन ज्यादा समझदार है, मैं या वो पत्र वाली लड़की?
मिनी, माना कि तुम्हारा कोई जवाब नहीं, पर ये लड़की है ना, ये लाजवाब है। हो सकता है कि ये तुमसे हर चीज में पीछे हो, पर भविष्य की सोच में ये तुमसे कहीं ज्यादा आगे है मिनी।
ये सारी बातें कहने सुनने में अच्छी लगती है, लेकिन अगर तुम उसके होने वाले पति होते तो क्या ऐसे शर्त रखने वाली लड़की से विवाह कर लेते?
तो मैं भी शर्त रखता उस लड़की के आगे। शर्त ये कि चाहे उसका पति हो, ससुराल हो या समाज ही क्यों ना हो, सबके सामने वो अपने अधिकार मांगे। और अगर उसे मेरी शर्त मंजूर होती तो मैं उसका हाथ इतनी मजबूती से थामता कि वो ऐसे ही समाज के सामने अपने शर्त रखती रहे और तर्क से फर्क मिटाती रहे।
अच्छा, तो वो लड़की तुमको मुझसे ज्यादा अच्छी लगी। अब देखो मैं क्या करती हूँ।
मिनी, इस लड़की को सही जीवन साथी मिलना बहुत जरूरी है, पर बिना पते के पत्र पहुंचे कैसे उसके होने वाले पति तक? इस लड़की का तो पता है पत्र में, होने वाले पति को जवाब मिले ना मिले, पर इस लड़की को उसका जवाब जरूर मिलेगा।
बोदी, संपूर्णा के लिए दहेज तो तैयार कर लिया था ना आपने, तो दहेज कहाँ से लाएंगे? ऐसा क्यों कहा? वो
दहेज तो पूरा तैयार है, आपने तो देखा। ये तो पागल है, इसकी तो आदत है शुभ समय में कुछ अशुभ करने की। आपको अपने दादा पर भरोसा नहीं क्या? मैं अपने bondita के साथ कुछ गलत कर सकता हूं भला?
नहीं नहीं दादा, आपने हमें आश्रय दिया है, आपके लिए ऐसा सोचना भी पाप होगा।
तो अब और कुछ मत सोचो, बस इतना मांगो ईश्वर से कि आज bondita के ससुराल से उसकी हल्दी की रस्म आ जाए। उसके भेजे हुए पत्र को उसकी नादानी समझ के माफ कर दे।
ब्याज समय पे ना दिया तो दोष हमारा ना होगा। बाद में ना कहना कि जमींदार जमीन निगल गया। हम्म?
Yes, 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 Mister Commissioner. Anirudh is extremely sorry, extremely sorry. उसको यहां के तौर तरीके समझने में थोड़ा वक्त लगेगा।
बाबा, बाबा पांच मिनट रुक सकते हैं प्लीज? का, काका आप भी रुकिए ना, बात करनी है।
बिनॉय, अनिरुद्ध को अपनी गलती का एहसास हो गया है, माफी मांगे तो माफ कर देना।
मैं जानता हूं कल जो पार्टी में हुआ उससे आपको दुख हुआ और मुझे माफी मांगनी चाहिए, पर मैं मांगूंगा नहीं, क्योंकि वो आपको गलत लगा, मुझे नहीं। जात पात आपके लिए मायने रखते हैं, मेरे लिए नहीं। समाज, रुतबा, रीत, परंपरा, ये सब आपके लिए जरूरी है, मेरे लिए जरूरी नहीं है बाबा। मैं चाहता हूं कि ये जो ऊंच जात, नीच जात, छूत अछूत, ये सब खत्म हो। कितना अच्छा होगा अगर अमीर गरीब एक साथ आए, सब मिलकर एक सोच, एक राष्ट्र बनाएं, औरतों को और आदमियों को समान अधिकार मिले। औरत आदमी के पैरों की जूती नहीं, कंधे से कंधा मिला के चलने वाली बने। आज जो सोच मेरी है, कल पूरे हिंदुस्तान की बने। पर मैं ये भी जानता हूं कि आज हमारे विचार नहीं मिलते, लेकिन हम तो घर पे रोज मिलेंगे ना बाबा, है ना काका? मैं आपका दिल दुखाना चाहता नहीं, मगर जाने अनजाने में शायद रोज दुखा दूं। इसीलिए आप चाहें तो मुझे घर से निकाल सकते हैं।
ठीक है, तुम्हारा घर से निकलना ही ठीक रहेगा। अपना सामान बांध लो अनिरुद्ध।
संपूर्णा बिटिया की गाय होलूद की हल्दी स्वीकार कीजिए। और जैसा कि तय हुआ है, हम एक डेढ़ दिन में यहाँ बारात लेकर पहुंच जाएंगे।
आप चिंता मत कीजिए, जितना हो सकेगा उतना बढ़िया बारात का इंतजाम रखेंगे,
बहुत अच्छा। पर वो जो तय हुआ था, याद है ना आपको, लड़की के साथ क्या क्या भेजना है?
हो जाएगा।
तो बस सब भला ही होगा।
संपूर्णा के ससुराल से तो हल्दी आ गई, पर bondita के ससुराल से अभी तक गाय हलूद नहीं आया। न जाने कब आएंगे।
ये बातें कर रहे हो ना बदलाव की, इसे बदलाव नहीं, इसे क्रांति कहते हैं। और ना दो कदम भी तुम ये क्रांति की मशाल को लेकर चल नहीं सकते। कुछ जानते भी हो तुम उनके बारे में जिन्हें तुम बदलने आए हो? कभी धूप में चले हो, नंगे पांव कभी पत्थर चुभे हैं तुम्हारे पैरों में? अनिरुद्ध, ये सपनों की दुनिया से बाहर निकलो और जानने की कोशिश करो कि जिन्हें जिन्हें तुम बदलना चाहते हो क्या वो भी बदलना चाहते हैं कि नहीं। इससे पहले कि समाज तुम्हें फुटकारे लताड़े, खुद ही अपने ये बदलाव की मशाल को बुझा दो और लंदन लौट जाओ। अगले हफ्ते की शिप्स की टिकट्स बुक करवा दी है मैंने। पार्टी की तरह मेरी टिकट्स मत वेस्ट करवाना।
मैं जाऊंगा बाबा, पर टिकट का वो तारीख वाला खाना खाली होगा। मैं तभी जाऊंगा जब तुमसे नहीं हो पाएगा अनिरुद्ध की जगह आप खुद मुझसे कहेंगे तुमने कर दिखाया अनिरुद्ध। अगर एक पल भी मुझे लगा शायद मुझसे नहीं हो पाएगा तो मैं खुद आपसे कहूंगा कि बाबा आप मेरे टिकट में तारीख का खाना खुद भर दीजिए। शायद आप सही हैं, ये बस मेरा एक फितूर है, पर फितूर है तो है बाबा। मेरी सोच औरों से अलग है तो है बाबा। तो समय को ही तय करने दे देते हैं ना कि कौन सही और कौन गलत है।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, अनिरुद्ध को एक मौका तो मिलना ही चाहिए।
किसी भी तरह अनिरुद्ध यहां पर रुक जाए, इसलिए ये सब कुछ कह रहे हैं ना। ठीक है, मैं देता हूं तुम्हें एक मौका, पर हां अनिरुद्ध, जिस दिन तुम हार गए, जिस दिन तुम्हारा ये फितूर निकल गया, उस दिन हर गलत और सही का फैसला मैं लूंगा। फिर जो मैं कहूंगा तुम्हें वो मानना होगा। मंजूर है?
मंजूर है। लिखना शुरू करो Somnath. You are cut above the rest. You're courageous enough to have a voice of your own.
बटुक, करेजियस की स्पेलिंग आते तेरे को?
एक काम कर, डिक्शनरी में देख तो।
I need women like you to change the face of the country.
क्या कर रहा है? अभी तक नहीं मिला। दिखा, क्या कर रहा है? पंद्रह मिनट से डिक्शनरी में मतलब नहीं मिला। ऐसे होते हैं अंग्रेजी माध्यम के बच्चे।
इतने बड़े हो गए अंग्रेजी नहीं आती। सोमू क्या करेगा? anirudh का एक भी गुण नहीं है, ऐसा बाबा कहते हैं आपके बारे में।
गाल लाल होंगे तेरे आज।
सोम, क्या कर रहे हो बटुक? सोम, शांत रहो।
C O U R A G E O U S. That's how courageous is spelled. कैसी लगी?
सुंदर।
इश, मैं स्पेलिंग की बात कर रही थी। मेरे बुद्ध विदेशी बाबू,
बुद्धू क्यों?
जिसके लिए तुम ये खत लिखवा रहे हो, उसे करेजियस या इतनी अंग्रेजी भी आती होगी। अब वो लड़की मेरी तरह सुंदर, मेरे जितनी पढ़ी लिखी ना हुई तो मेरे जैसा कोई है क्या यहाँ?
नहीं है बॉडी।
नहीं है बॉदी।
इश, वैसे सुंदर तो लग रही हूँ ना मैं, या बहुत सुंदर? रूपमती लगना है मुझे आज। लड़के वाले जो देखने आ रहे हैं, ठीक शाम छह बजे, शायद उनकी नजर भांप ले मेरे गुणों का सही मोल। उनको पसंद तो आऊंगी ना मैं? देखो कोई गड़बड़ तो नहीं है ना मेरे श्रृंगार में?
झूठ बोलकर मेरी परीक्षा ले रही है सौदामिनी। हम पत्र दोबारा लिखेंगे हिंदी में। बड़ी समझदार है मिनी।
तो कहा क्यों नहीं बोधी को?
अभी तक बॉडी बनी नहीं है तुम्हारी वो।
चलो हटो, भागो भागो भागो। तुम जानते हो मैं कौन हूँ? अरे मेरा रिश्ता रुकने वाला है मेरा इस घर से।
रिश्ता इस घर से कैसे?
कौन है?
की शादी है।
हाथ में हल्दी का कटोरा, लगता है ये bondita के ससुर जी है। अरे बच्चों, आ, आ, पारो पारो, शीघ्र आए। सुनो, जाओ जाके बच्चों को कहो उन्हें परेशान ना करे, ये bondita के ससुर जी है। ठीक है, गाय हल्द लेकर आए हैं और उन्हें सम्मान के साथ घर लेकर आए। जाओ शीघ्र जाओ।
अरे कहाँ ना पीछे छोड़ो, ऐसे स्वागत करते हो इस गांव में।
चुप रहो, परेशान ना करो इन्हें। सुमित्रा काकी ने कहा है कि ये इस गांव की समधी है, ससुर जी है bondita के।
ससुर जी? अरे कौन ससुर? अरे मैं
क्षमा कीजिए, आप कौन है कोई जानता नहीं ना। अंदर आइए, जलपान कीजिए।
सुना मैंने अनिरुद्ध ने जो कहा, अब क्या करोगी? उसके मुंह से प्यार मनवाना टेढ़ी खीर है।
जुबान पे मुश्किल से आता है, लेकिन उसके दिल का हाल अच्छे से जान लेती हूँ मैं। इतना तो भरोसा है दीदा कि सिवा मेरे उसके दिल में और कोई नहीं रह सकता। है क्या कोई जो मेरे सिवा उस नकचढ़े अनिरुद्ध की नाक पकड़ सके?
बस कर इमली खाना, गला बैठ जाएगा तो ससुराल वाले गूंगी कहेंगे।
गूंगी? गूंगी क्या होता है दीदी?
जो बोल नहीं पाते उसे गूंगी कहते हैं।
इस तरह से तो हम सब लड़कियां गूंगी हुई।
सब कैसे?
माँ कहती है लड़कियों का कितनी बार मन होता है ना कहने का, पर वो बोल नहीं पाती। तो जब वो बोल नहीं पाती तो हुई ना गूंगी।
हमारे पास तो आवाज है।
आवाज है तो उठाती क्यों नहीं?
तेरी आवाज बंद रहे तो ही अच्छा है, कितना तर्क करती है।
तर्क से ही तो फर्क आएगा दीदी।
तेरी ये इमली की तरह खट्टी मीठी बातें मुझे ससुराल में बहुत याद आएगी bondita.
याद आए तो चली आना, तुम और मैं और माँ, हम तीनों साथ में खूब खेलेंगे।
शुक्र है तू खुश है कि तेरी शादी हो रही है।
ना दीदी, नहीं हो रही इसलिए खुश हूँ। पते का जवाब नहीं आया तो हल्दी भी नहीं आई होगी ना। गाय हल्दी ना हुआ तो शादी होगी, और शादी नहीं तो माँ से दूर भी नहीं।
दूर पगली, ऐसा थोड़ी होता है। शादी के बाद माँ छूटेगी, पर वो भी तो मिलेगा ना जो तुझे बहुत सारा प्यार करेगा।
माँ से ज्यादा प्यार कोई कर सकता है?
bondita, bondita, तेरा बुढ़ा ससुर हल्दी लेकर आया है, घर जा जल्दी।
गाय हलूद, उसके बाद शादी।
ससुर जी आए हैं मेरी हल्दी लेकर, फिर तो पत्र का जवाब भी लाए होंगे मेरे होने वाले पति का।
मैं पत्र के लिए क्षमा चाहता हूँ, नादानी में भेज दिया उसने।
अरे भाई कौन सा पत्र? मुझे तो कोई पत्र नहीं मिला।
बच गए, वो कुछ काम बच गए थे। जो आप हल्दी लेके आई है वो दे दीजिए ना रस्म की, तो बाकी बचा काम भी पूरा कर ले।
जितना पैसा तय था ये उतना ही पैसा है, बाकी शादी वाले दिन आपको पांच बकरी मिल जाएंगी। मैं तो अपने हिस्से के सब बचे हुए काम तो पूरे कर रहा हूँ, आप भी करने वाले हैं ना, बात मोड़ेंगे तो नहीं। कीमत चुकाने के बाद अधिकार किसका होता है जानते हैं ना आप? कोई नहीं जानता है कि मैं bondita का ससुर नहीं हूँ। बता देंगे ना आप लड़की और लड़की की विधवा माँ को मेरा सही परिचय?
जी।
आदरमान सब कैसा होना चाहिए मेरी शादी पर, समझते हैं ना आप?
जी।
इस उम्र में भी रुआब कम तो नहीं है मेरा। इधर आ, ठहरो, जा। लग रहा हूं ना दूल्हा? वैसे आप खुश तो हैं कि मैं बन रहा हूं आपके घर का जमाई, bondita का होने वाला पति?
आप ठीक तो है? आप एक जल ले गए, पानी लाओ।
नाशिनी हमेशा गलत वक्त पे आती है, बड़ों के बीच में तेरा क्या काम, चल जा यहाँ से।
हल्दी मेरी और मैं नहीं आ सकती, क्यों?
ये लीजिए पानी पी लीजिए।
मेरी हल्दी आपको तो नहीं लगानी मामी।
क्या बोलती है, समझती भी है? चल जा यहाँ से।
नहीं, मुझे ससुर जी से पूछना है पत्र का जवाब।
पत्र?
वो नादान है, उसे पता नहीं अपने होने वाले पति के सामने कैसे आना है। मैं उसके मामी से कह के समझा दूंगा।
शर्म बहाई क्या नदी में? ऐसे खुले बालों में आता है क्या कोई ससुराल वालों के सामने? माँ ने सिखाया नहीं कि बाल औरत की शर्म होती है। चल जा, बाल बांध जाकर।
बाल क्या मामी, मुझे बांध देना खूंटे से, शिकायत नहीं करूंगी। बस मेरे पत्र का जवाब लेने दो ससुर जी से।
तेरी लंबी जुबान से तेरी बाल बांध दूंगी मैं।
मैं समझा दूं बौदी?
समझा दो और समझो भी दीदी, एक विधवा बहन का खर्चा ढो रहे हैं, क्या यही बड़ी बात नहीं है? अपना पेट काटकर आपकी भुक्कड़ बेटी का खर्चा कब तक उठाएंगे?
भुक्कड़ कहती है पर दिए नहीं वो लड्डू जो ससुर जी के सामने सजा कर रखे थे।
ओ काली माँ सुनो, इसकी नजर हमेशा ही लड्डू पे रहती है।
सही दाम दिया है अपनी दुल्हन का। विवाह का मुहूर्त ना देखा होता तो आज ही विवाह करके ले जाता। संभाल के रख लेंगे ना हमारी अमानत दो दिन।
बस, और हैसियत नहीं है हमारी इसका पेट पालने की। जब तक विवाह नहीं होता ना, कोई नाटक नहीं चाहिए मुझे।
For more updates, log on to colors T V dot in dot com. Like us on facebook dot com slash colors T V. Follow us on twitter dot com slash colors T V. For more updates, log on to colors T V dot in dot com. Like us on facebook dot com slash colors T V. Follow us on twitter dot com slash colors T V.